हलो दोस्तों स्वागत है हमारे यूटुब सेना ओलाइन कोचिंग टिप्स में दो दोस्ता हम बात करेंगे जैक पोड्स एक्जाम 2021 को लेकर आज एक बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आई है कि जैक की तरफ से एक्जाम को लेकर कि क्या एक अपडेट निकल कर आई तो सारा कुछ डिटेल्स हम आपको इस वीडियो में बात करेंगे ठीक है वीडियो अच्छा लागे तो लाइक कॉमेंट शियर जरूर कीजेग और अभी तक मेरे चलन को सस्क्राइब नहीं किये तो प्लीज सस्क्राइब कर लिजेगा और बेल आइकन को प्रेस कर अन अटिपिकेश का क्या होगा इसका कुछ सारा कुछ डिटेल्स हम आपको इस वीडियो में बात करेंगे तो आज का जो अपडेट आया है वह जेक की तरफ से आया हुआ ठीक है तो एक आर्टिकल में दिया गया है कि मैट्रिक का एक्जाम्स कैंसल हो सकती है और इंट्यार का एक्जाम्स होगा क्या नहीं होगा उसका सारा कुछ डिटेल्स हम आपको इस वीडियो में बात करेंगे तो मैट्रिक का जो एक्जाम्स जो रुआधा को किस आधार पर उसका रिजाल्ट बनेगा यह सारा कुछ डिटेल्स हम आपको इस वीडियो में बात करेंगे तो वीडियो को पूर लेकर में आपको ले चलते हैं तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं कि यहां पर दिया गया है कि यहां पर पुरा confirm मतलब दिया नहीं है कि यहां पर बताया गया है कि Jack board की metric परिच्छा हो सकती है रद ठीक है यहां पर आप देख सकते हैं कि CBSC और ICC की तर्ज पर जारकन एकडिमिक काउंसलिंग की metric की परिच्छा भी को परवायत करने वाले संभावें तीसरी लहर को देखते हुए सरकार इस पर निरन्य को ले सकती है यानि इसका बेठक होने वाला है निरन्य निर्न्ह वाला हुए एक जून कोMusic को होने कि इसका एक्जाम्स होगा एक्जाम्स राध होगा इसका सारा कुछ एक जुन को ही पता चल जागा ठीक है मैंट्रिक इंटर की मीडियेट किसी भी छाथ-चत्राइं के लिए आहां होता है जारकन एकडमिंग काउंसलिंग परिच्छा के संचलान के पाच में है सोसेल डिस्ट होगा परिच्छा के आयोजन में उनमें करोना संक्रमान फेलने के संबबना बढ़ सकती है यानि कि इसका एक्जाम अगर लिया जाता है तो इसमें कोविड-19 के महामारी ज्यादा फेल सकती है इसे में राज सरकार मेट्रिक के परिच्छा नहीं लेने पर मुहर लगा सकती ह है CBSC और ICC Board ने पहलेी 10 W के परिच्छ नहीं लेने का एलान किया था मतलले एक्जाम नहीं लेने का एलान किया त info और אैसे और бесп Ήल्रीक के अधार रमेस-पोखृयल निसांस के साथ बैठाग में जहरकण की और से मेट्र इंट्रमीडर परिच्छा लिये जाने को प्राइधिमिक्ता बताइग गई है यानि कि इसका जो सिच्छा मंत्र जो है रमेस पोक्रियल यह एक्जाम जारकन की ओर से मैट्रिक और इंटर्मिडिक परिच्छा लिए जाने की प्राष्ण में बताई गई है ठीक है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कीस आधार पर अगर इसका एक्जाम जद होता है तो की इच्छा रद होती है तो नौवी क्लास के रिजल्ट के अधार पर चात्र चात्रा पास किये जाएंगे यानि इसका जो रिजल्ट बनेगा वो नौवी के अधार पर इसका रिजल्ट बनेगा ठीक है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह इसका जो एक्जाम का जो मेट्रिक बनेगा वो नोवी का अधार पर इसका result बनेगा तो यहां पर आप देख सकते हैं कि यहां पर पताए गया है कि परिच्छा हुई तो result में होगी देरी अगर इसका अगर एक्जाम्स लिया जाता है तो इसका result के लिए बहुत देर हो जाएगा तो इसका सेशन जो है बढ़ जाएगा तो यहां पर अब देख सकते हैं मेट्रिक परिच्छा लेने का सरकार अगर निर्ने लेती है तो इसके आईजन और रिजल्ट जारी करने में देरी होगी बर में लग सकता है इसका result जारी करने में अक्टूबर नमबर तर लग सकता है इसे में दुसरे बोड का result पहले आज चुका होगा और intermediate वो प्लस टू में नमंकन भी शुरू हो जाएगा इस स्थिति में धरकन बोड का बच्चों का नुकसान होगा यानि कि इसका जो है कि क्या होगा तो intermediate को हो सकेगी परिछा यानि कि intermediate का EXAMS ले जाएगा त्यहाँ पर देख सकते है INS матrAbs के परिच्छार थोने की स्थिति में सरकार intermediate के परिच्छा फोकस कर सकती है इसका आवजन करोना के मामले कम होने पर अगस्तक लिया किया जा सकता है इसके pattern में कुछ भी बदलाव करने पर सामती बन सकती है ताकि छाठ चात्राओं को दिक्कत ना हो intermediate के परिच्छा नहीं लेने से मार्स के अधर पर बिच्छी बदलाव में ग्रेजिशन या में लांकन की समझसा आ सकती है अगर इसके इंटर का अगर exam नहीं ले जाता है तो इसके marks जो number जाएगा तो उसके जो ग्रेजिशन में जो admission लेगा उसमें आपका असर आ सकती है समझसा problem आ सकती है ठीक है तो इसमें से क्या होता है कि मैट्रिक का result रद हो सकती है और intermediate का exams होगा तो में तो इसमें से साब पता चल रहा है कि मैट्रिक का exams रद होगा ही और intermediate का exams लिया जाएगा तो ठीक है तो वीडियो को अच्छा लगए तो लाइक कोमेंट शेयर जरू किजिएगा और अभी तक मेरे चलन को सब्सक्राइब नहीं कि इंद प्लीज सब्सक्राइब कर लेज़ेगा और बेल आइकन को प्रेस कर आपको आपको आसानी से मिल जाएगा तो चले मैं वीडियो का अहीं परांत करता हूं मेरे इतना ही अपडेट था आज का जो अपडेट था जेक की तरप से इतना ही था अब मिलते हैं नेस्ट अपडेट में ठीक है